नमिश्कार दोस्तों उत्तराखंड के हरिद्वार में यदि आप महाकुम्ब 2021 की यात्रा करना चाहते हैं तो इस वीडियो को सबसे पहले देख लिजे क्योंकि उत्तराखंड सरकार ने थ्री गाइडलाइस जारी कर दी हैं केंद्र सरकार के दिशार और निर्देशा अनुसा और सारी जानकारी हासिल कर लिजे इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है के अगे आने वाले वीडीयो की नौटिफिकेशन सबसे पहले फ्री आफ कॉस्ट मिलती रहे जो पूरे भारत के अलग-अलग हिली स्टेशन, डेस्टिनेशन और ट्रैवल समद्दी जानकारियां आपको परतान करते हैं वीडियो अगर अच्छा लगे तो जादा से जादा लाइक करके मुझे प्रोहिस साइथ करें आईए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को सबसे पहली आपको दिशा निर्देशा नुसार जानकारी देते हैं पहले नियम के नुसार 72 घंटे पहले तक की निगेटिव आटी पीसी आर कोविड-19 रिपोर्ट आपको प्रस्तुत करनी होगी उसके बाद आपको आरोग्य सेतु एप मोबाइल में डाउनलोड करनी होगी तीसरे नियम के नुसार शबीश रधालियों को उत्राखंड गॉर्मेंट के साथ रिजिस्ट्रेशन करवाना होगा और आवश्चक सैटिफिकेट अपने राज या प्रदेश के कम्मिनिटी हेल्थ सेंटर जिला अस्पटाल या मौडिकल कॉलेज से एक मेडिकल सैटिफिकेट लेकर के रखना होगा यदि आपको रिजिस्ट्रेशन करवाना है तो उत्राखंड कुम्ब मेला या देहरादून स्मार्ट सिटी के वैबसाइड किस से करवाना है इसकी सूचना मैं आपको वीडियो के जल्द ही डिस्क्रिप्शन में प्रवाइड कर दूँगा अभी ये जानकारी सरकार ने जा मेला छित्र में ना आने का सुझाव दिया गया है और मेले में समलित सभी सहयोगियों को मेडिकल सैटिफिकेट प्रस्तुत करने के लिए भी बोला गया है ये जानकारियां हासिल करने के बाद ही आप कुम्ब मेला 2021 उत्राखंड हरिद्वार की यात्रा करें उमीद करता हू आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी हमेशा वाइटे भारत चनल पर बने रहें नमश्कार दोस्तों जै हिंद जै भारत सब्सक्राइब कीजिए वाइटी भारत चनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लिटिस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में